होटल और रेस्टोरेंट का ना एक कॉमन स्टार्टर है crispy chilli potatoes जो I think बच्चों से लेके बड़े तक सभी को काफ़ी पसंद आता है। तो आज हम बनाएँगे स्पाइसी से और बहुत ही क्रिस्पी से चिली पटेटो जो बहुत ही टेस्टी बनेंगे और बड़ी आसानी से बन जाएँगे। तो मैंने ना यहाँ तीन चार आलू लिए हैं और मैंने किस तरह से काटे हैं वो आपको दिखा देती हूँ। देखिए, सबसे पहले तो ना हम इस तरह से इसके साइड्स निकाल लेंगे और लंबाई में इसको हम काट लेंगे। उसके बाद हम ना पटेटो के वेजेस काट लेंगे इस तरह से। तो इवनली पटेटो वेजेस हमको मिल जाएँगे। यहाँ मैंने ना तीन से चार आलू लिए हैं। सभी आलूओं को ना इसी तरह से हमें काट लेना है। तो इससे क्या एकदम इवनली पटेटो वेजेस हमें मिलेंगे। अब आप ये देख सकते हैं, मुझे लग रहा था ये थोड़ा बड़ा सा है तो बीच में से मैंने इसको भी टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। तो इसी तरह से हमने बाकी के भी काट लिए और मैंने ना बाकी जो आलू थे वो पहले ही काट के रख लिए थे तो ये बस मैंने आपको बताया था किस तरह से काटना है। अब इन आलू को काट के हम डाल देंगे पानी में, क्योंकि पानी में डालने से क्या है, आलू काले नहीं पड़ेंगे, वरना आलू का कलर चेंज हो जाएगा। अब मैंने ना एक बोल में पानी को बॉईल होने रख दिया था और पानी जैसे उबल जाएगा तो उसमें हम डाल देंगे सारे कटे हुए आलू और इसको लगभग चार से पाँच मिनट के लिए हमें उबाल लेना है। बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है, वरना आलू जो है वो ओवर कुक हो जाएँगे और उसके बाद जब हम इनको मिक्सिंग करेंगे ना तो ये टूट सकते हैं, इसलिए हमें बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना। सेवेंटी टू एट्टी परसेंट ही हमें इनको बॉईल करना है। तो बस चार पाँच मिनट में ना अच्छी तरह से ये आलू हमारे उबल जाएँगे। उसके बाद हमें इन्हें छान लेना है। तो देखिए जो आलू थे ना, इनको मैंने निकाल लिया है एक बोल में। और आलू ना बिल्कुल भी ओवर कुक नहीं हुए हैं, जैसा मैंने आपसे कहा था कि ओवर कुक नहीं होने चाहिए। इसमें डालेंगे बाइंडिंग के लिए अरारोट या कॉर्न स्टार्च। तो यहाँ वन फोर्थ कप मैंने लिया है कॉर्न स्टार्च और वन फोर्थ कप ही मैंने लिया है यहाँ पे मैदा। साथ में ये वन टीस्पून डाल रही हूँ मैं इसमें नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। काली मिर्च का पाउडर है, ये मैं डाल रही हूँ यहाँ टू टीस्पून। काली मिर्च भी अगर आपको थोड़ा ज़्यादा तीखा रखना है तो ज़्यादा तीखा रखेंगे। तो देखिए शुरू में तो हमें इस तरह से इसको मिक्स करना है, जिससे मैदा और अरारोट जो है ना, ये ऊपर नीचे अच्छी तरह से आलू में कोट हो जाएगी। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे पानी। तो पानी भी हमें यहाँ बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा पानी हमें इसमें डालना है और उसको ना अच्छे से फिर मिक्स कर देना है। एकदम हल्के हाथों से ना ऊपर नीचे करके हम मिक्स करेंगे, क्योंकि थोड़ा ज़्यादा जोर लगाएँगे तो आलू टूट जाएँगे। बस बहुत ज़्यादा हमें इसमें मैदा या कॉर्नस्टार्च नहीं डालना, हल्की सी बस कोटिंग हो जानी चाहिए इस पर मैदा और कॉर्नस्टार्च की। तो यहाँ ना मैंने तेल को गर्म होने रख दिया था और एकदम हाई फ्लेम पे हम ये सभी आलू डाल देंगे फ्राई होने के लिए। फ्लेम ना हमें एकदम हाई रखना है। जैसे मैं आपसे ना हर रेसिपी में बोलती हूँ ना कि लो फ्लेम पे कुक करेंगे, बट यहाँ हमें फ्लेम लो नहीं रखनी है, एकदम हाई रखनी है।
हाई फ्लेम पे ही ना इस तरह से देखिए ऊपर नीचे करते हुए ना आलू को हमें फ्राई करना है, जिससे कि बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी आलू हमें बन के मिलेंगे। तो देखिए इनका कलर थोड़ा थोड़ा सा अब चेंज हो चुका है यहाँ पे। तो अब मैं क्या करूँगी, इन्हें निकाल ले रही हूँ। तो एक अब्जॉर्बेंट पेपर पे मैंने इन्हें निकाल लिया है और अभी एक बार और हमें इन्हें फ्राई करना पड़ेगा, जिससे ये और भी ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। तो अब जो बाकी बचे हुए आलू थे ना, उनको भी मैं डाल दूँगी तेल में और इन्हें भी हाई फ्लेम पे हमें कुक करना है। उसी तरह से जैसे हमने पहले आलू को फ्राई करा था ना, बस उसी तरह इन्हें भी हमें थोड़ा ऊपर नीचे अलट पलट के फ्राई कर लेना है। और ये देखिए, ये भी फ्राई हो चुके हैं तो इन्हें भी मैं निकाल लेती हूँ एब्जॉर्बेंट पेपर पे। अब जो हमने पहले आलूओं को फ्राई किया था, उन्हें हम दोबारा से डाल देंगे तेल में और अब भी हमें फ्लेम को हाई ही रखना है। हाई फ्लेम पे जो आलू हैं, बहुत ही बढ़िया क्रिस्प बनेंगे और इस रेसिपी के लिए हमें एकदम क्रिस्पी आलू चाहिए। तो ये रेसिपी ना अगर आप पूरी देखेंगे और इसी तरह से बनाएँगे ना तो बहुत ही बढ़िया बनेगी और सबको बहुत पसंद आएगी। एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल रेसिपी लगेगी ये। बाकी जो बचे हुए आलू थे ना, वो भी मैंने इसी में डाल दिए हैं। तो सभी आलू को हम एक साथ डीप फ्राई कर लेते हैं और फ्लेम को एकदम मैंने हाई ही रखा हुआ है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर सा इन पे कलर आ रहा है और बहुत ही बढ़िया ये कलर आ चुका है और बहुत ही अच्छे से ये क्रिस्प हो चुके हैं। तो बस इन्हें मैं निकाल ले रही हूँ एक एब्जॉर्बेंट पेपर पे। और इसी तरह भी अगर इन्हें खाओ ना तो भी ये बहुत बढ़िया लगते हैं। मेरे यहाँ तो जब भी बनते हैं ना तो आधे तो इस तरह खाने में ही ख़त्म हो जाते हैं। अब मैंने लिया एक पैन, उसमें डाल दिया लगभग दो चम्मच तेल। इसमें डाल देंगे हम एक बड़ा चम्मच लहसुन। और लहसुन को थोड़ा फ्राई होने के बाद इसमें डाल दूँगी मैं ये दो हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, अगर ज़्यादा तीखा पसंद है तो थोड़ी ज़्यादा भी आप ले सकते हैं। और इसी के साथ डालेंगे हम लगभग एक से डेढ़ इंच अदरक, जिसे मैंने चॉप कर लिया है। अब यहाँ एक ये स्प्रिंग अनियन बल्ब है, जो स्प्रिंग अनियन के आगे का पार्ट होता है ना, वो है ये। वो मैंने एक लिया है, थोड़ा मीडियम साइज़ का स्प्रिंग अनियन था। इनको हम थोड़ा सा कर लेंगे फ्राई। यहाँ भी ना हमें फ्लेम थोड़ा हाई ही रखनी है, लो फ्लेम पे हमें यहाँ काम नहीं करना है। तो बस जैसी ये फ्राई हो जाएगी थोड़ी सी, इसमें मैं डाल दूँगी अनियन। तो ये एक अनियन थी, इसको मैंने इस तरह से देखिए डाइस कर लिया है छोटे छोटे डाइस में, उनको भी डाल देंगे हम इसमें और इसको भी हम अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। तो ये Indo Chinese recipe I am sure सबको आपके यहाँ बहुत पसंद आने वाली है। और यहाँ मैंने डाल दी है कैप्सिकम। ये लगभग वन फोर्थ कैप्सिकम, एक बड़ा सा कैप्सिकम था मेरे पास, तो वन फोर्थ कैप्सिकम मैंने यहाँ डाला है और इसको भी ना मैंने डाइस ही कर दिया था। सब चीज़ें जब थोड़ा पक जाएँगी तो इसमें हम डाल देते हैं ये one tablespoon red chilli sauce. अगर आपके पास ग्रीन चिली सॉस है तो आप वो भी डाल सकते हैं इसकी जगह। One table spoon soya sauce डाला है मैंने। तो ये मेरे पास डार्क सोया सॉस था इसलिए मैंने वन टेबल स्पून डाला है। आपके पास अगर लाइट सोया सॉस है तो आप टू टेबल स्पून भी वो डाल सकते हैं। साथ में डाल देंगे हम one tablespoon tomato ketchup.
टमाटो केचप अगर आपको थोड़ा ज़्यादा मिठास चाहिए तो थोड़ा ज़्यादा भी रख सकते हैं इसमें आप। और हाफ़ टेबल स्पून मैंने इसमें विनेगर डाल दिया है। बस सब चीज़ों को हम कर देते हैं अच्छे से मिक्स। और अब हमें तैयार करनी है एक स्लरी। तो ये मैंने लिया है one table spoon corn starch या अरारोट। इसमें ना दो से तीन चम्मच हम डाल देंगे पानी और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। इसकी स्लरी हमको बना के तैयार कर लेनी है। ये देखिए, तो पानी हम आगे भी ज़रूरत होगी तो उस हिसाब से और ले लेंगे। तो ये जो स्लरी है ना, वो हमें डालनी है अपनी सब्जियों में। उससे पहले डाल देंगे हम स्प्रिंग अनियन का जो ग्रीन वाला पार्ट आता है। तो बस हैंडफुल स्प्रिंग अनियन ग्रीन्स मैंने लिया है, वो डाल के मिक्स कर देंगे हम एक बार। और उसके बाद हम डाल देंगे कॉर्न स्टार्च की जो स्लरी हमने बना के तैयार की है। इसके साथ में ना हमें पानी डालना है, तो पानी की क्वांटिटी मैं बहुत ज़्यादा नहीं रख रही हूँ, थोड़ा सा ही पानी मैं यहाँ पे डालूँगी। अगर आपको ग्रेवी वाला चिली पटेटो चाहिए तो आप पानी की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। तो ये थोड़ा पानी मैंने डाला है और सब चीज़ें हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। पानी डालने के बाद ये जो ग्रेवी है ना थोड़ी थिक होती जाएगी क्योंकि कॉर्न स्टार्च हमने इसमें डाला है। और अब नमक डाल देंगे। तो नमक एक्चुअली सभी सॉस में था और जब हमने आलू कुक करे थे तो आलू में भी हमने नमक डाला था, तो इसलिए मैं बहुत थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ यहाँ पे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब ये जो पटेटो फ्राई करके हमने तैयार किए थे वो मैं डाल दूँगी इसके अंदर और अच्छी तरह से इन्हें मिक्स कर देंगे, बस जिससे कि सारे के सारे जो मसाले हैं और जो सॉसेस हैं उनके फ्लेवर मिक्स हो जाएँगे इस पटेटो में। तो ये देखिए इस तरह का कंसिस्टेंसी रहेगी। अगर आपको थोड़ी पतली कंसिस्टेंसी रखनी है तो फिर आप पानी की क्वांटिटी इसमें बढ़ा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा पानी डालने से क्या होगा ना कि इसमें क्रिस्पनेस इतनी नहीं रहेगी, तो इसलिए बहुत ज़्यादा पानी ऐड करने की इसमें ज़रूरत नहीं है। बस तैयार है हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल ये Indochinese recipe. तो ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ कि आपको कैसी लगी। Thanks for watching the video. Good bye.